स्वागत है भाई, स्वागत है, स्वागत है भाई, स्वागत है। यह हमारा परम सौभाग्य है कि दुनिया के सर्वाधिक लोकप्रिय नेता और हमारे आदरणीय प्रधानमंत्री परम आदरणीय नरेंद्र भाई मोदी जी हमारे बीच में पधार गए। हम सब गौरवान्वित हैं कि आप Pali की इस गौरवमयी भूमि पर आकर हम सबका मार्गदर्शन करेंगे। अब मैं आग्रह करूंगा हमारे लोकप्रिय सांसद आदरणीय पीपी चौधरी जी का कि आप आकर सम्माननीय मोदी साहब का साफा पहनाकर स्वागत करेंगे। और दुपट्टे के लिए हमारे सम्माननीय जिलाध्यक्ष मनसाराम जी दुपट्टा पहनाएंगे। और स्मृति चिन्ह देने के लिए मैं जिलाध्यक्ष सहित सातों उम्मीदवार उनसे आग्रह करूंगा और आदरणीय पीपी चौधरी जी, आदरणीय ओम प्रकाश जी माथुर साहब, आप स्मृति चिन्ह प्रदान करेंगे। आदरणीय कैलाश जी चौधरी साहब, थोड़ा चौड़ा हो जाओ, थोड़ा चौड़ा करो, घेरा घेरा चौड़ा करो। अब मैं यहां के ट्रस्टी आदरणीय महेश्वरानंद जी महाराज साहब, जो ओम विश्वदीप आश्रम के ट्रस्टी हैं, जिन्होंने ये भूमि हमको उपलब्ध करवाई, मैं उनसे आग्रह करूंगा कि आप भी हमारे प्रधानमंत्री जी को स्मृति चिन्ह प्रदान करें।
थोड़ा घेरा चौड़ा करो। दूसरे महंत हैं आदरणीय परशुराम गिरी जी, जो जूना अखाड़ा के राष्ट्रीय मंत्री हैं। अब स्वागत भाषण के लिए मैं आग्रह करूंगा हमारे लोकप्रिय सांसद आदरणीय पीपी चौधरी जी आए और स्वागत भाषण करें। आदरणीय पीपी चौधरी साहब।
एक बार जोरदार भारत माता का जयकारा। पूरे Pali में आवाज जानी चाहिए, पूरे Pali लोकसभा में आवाज जानी चाहिए। दोनों हाथ ऊपर और दोनों मुट्ठी बंद। भारत माता की, भारत माता की, वंदे वंदे। आज गोपाष्टमी भी है, गोमात की भी जयकारा। बोलिए गोमात की। नए भारत के शिल्पी, विश्व में भारत का डंका बजाने वाले वैश्विक नेता, वास्तविक जननायक, 140 करोड़ के हृदय सम्राट, अंत्योदय से राष्ट्रोदय की प्रेरणा को साकार करने वाले, एक भारत श्रेष्ठ भारत के शिल्पकार, मां भारती के परम उपासक, देश में विकास की गंगा बहाने वाले ऐसे हमारे भारत के भागीरथ माननीय श्रद्धेय प्रधानमंत्री मोदी जी का हमारे Pali की जनता की ओर से, Pali लोकसभा की ओर से, मेरी ओर से मैं बहुत बहुत वंदन, हार्दिक स्वागत करता हूं। परम आदरणीय मोदी जी को मैं बताना चाहूंगा कि आपने पिछले 10 वर्षों में आप Rajasthan में जो विकास की गंगा आपने बहाई है, चाहे Pali लोकसभा क्षेत्र हो, चाहे Pali जिला हो, पूरे Rajasthan को बिना किसी भेदभाव के पिछले 10 वर्षों में लगभग 8,71,000 करोड़ रुपया विकास के लिए दिए। लेकिन यह भी बताना चाहूंगा कि 2014 के पहले कांग्रेस की मनमोहन सरकार ने 10 सालों में 1,60,000 करोड़ Rajasthan को दिए थे।
लेकिन आपके दिए हुए जल जीवन मिशन के पैसे, जो कि Rajasthan हमेशा पानी के लिए तरसता है, वो काम जो है Rajasthan में बहुत पहले होना था, लेकिन वो काम समय पे नहीं होकर के उसमें भ्रष्टाचार, क्वालिटी का काम नहीं होकर के जो भी हुआ उसमें पाइपलाइन जिस स्तर पर होनी चाहिए वो नहीं है। तो जिस हिसाब से कांग्रेस सरकार ने, Rajasthan की गहलोत सरकार ने भ्रष्टाचार किया है, वो आम जनता के साथ में एक बहुत बड़ा धोखा किया है। आपने साठ हजार करोड़ भेजे, आपने पंचायतों के फंड के भेजे, लेकिन पंचायतों में पैसे नहीं पहुंचने की वजह से कोई भी विकास नहीं हुआ। मैं धन्यवाद दूंगा प्रधानमंत्री मोदी जी को कि Rajasthan को रेलवे के लिए लगभग छह सौ तीस करोड़ जो कांग्रेस सरकार भेजती थी, उसकी बजाय दो हज़ार तेईस में करीब नौ हज़ार तीन सौ करोड़ रुपए रेलवे के विकास के लिए भेजे। ये अपने आप में एक कीर्तिमान स्थापित है। मैं ये भी बताना चाहूंगा कि पिछले पांच सालों में कांग्रेस गहलोत सरकार ने एक तुष्टिकरण की पराकाष्ठा पे पहुंची, एक हिंदू विरोधी सरकार के रूप में साबित हुई और किस तरह से एक पूरे Rajasthan में प्रायोजित दंगे हुए और दंगाइयों के खिलाफ में कोई कार्रवाई नहीं होना और हिंदू समाज के लोगों को प्रताड़ित करना, ये Rajasthan सरकार का पिछले पांच साल में काम रहा है। एक शर्मनाक बात है कि मेवात क्षेत्र में हिंदुओं का पलायन और एक समुदाय विशेष का आतंक जिस हिसाब से है, समुदाय विशेष के आरोप, आरोपियों के हौसले बुलंद और मेवात में बहन बेटियों के साथ दुष्कर्म और गोकशी की घटनाएं जो है वो लगातार बढ़ी हैं। रामनवमी की शोभा को, शोभा यात्रा को रोकना और आतंक की पर्याय पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया को कोटा में जुलूस की परमिशन देना, ये कांग्रेस की गहलोत सरकार पिछले पांच साल में कर रही है। यही नहीं, अलवर में राजगढ़ में कांग्रेस सरकार ने बुलडोजर करके तीन सौ साल पुराना शिव मंदिर को ढा दिया और जब शिवलिंग नहीं निकले वहां से, जब वहां से नहीं हटे तो उसमें उन्होंने ड्रिल से उसको शिवलिंग को हटाया। तो मैं कहना चाहूंगा किस हिसाब से कांग्रेस सरकार जो है पिछले पांच सालों में एक तुष्टिकरण की राजनीति अपनाई। और मैं प्रधानमंत्री जी को आश्वस्त करना चाहता हूं, विश्वास दिलाना चाहता हूं, ये Pali की जनता, Pali लोकसभा की जनता, ये Pali भाजपा का गढ़ है आपके नेतृत्व में, और Pali की आठों के आठों सीटें हम आपकी झोली में जो है डालेंगे। और Pali बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, भारत माता की, भारत माता की वंदे। धन्यवाद।
अब आप सब जिनको सुनना चाहते हैं, आप जानते हैं कि दुनिया की अनेक प्रतिष्ठित संस्थाओं ने अनेक कोणों से आकलन करके सर्वे किया और उस सर्वे में यह साबित किया कि दुनिया के सर्वाधिक लोकप्रिय नेता आदरणीय नरेंद्र भाई मोदी जी हैं। ये अनेक संस्थाओं ने सर्वे करके किया। आप जानते हैं कि कोरोना जैसी महामारी से दुनिया को बचाने का काम आदरणीय नरेंद्र भाई मोदी जी ने किया। हमारे पायलट अभिनंदन को और पाकिस्तान के चंगुल से निकालकर सुरक्षित भारत में पहुंचाया आदरणीय नरेंद्र भाई मोदी जी ने। आप जानते हैं कि रूस यूक्रेन युद्ध में युद्ध को बीच में रोककर और जैसे दो सांड लड़ते हैं उनके और सींग पकड़कर रोककर हमारे बच्चों को सुरक्षित निकालने वाले संरक्षक अभिभावक आदरणीय नरेंद्र भाई मोदी जी और आतंकवाद को नेस्तनाबूद करके सर्जरी, सर्जिकल स्ट्राइक करके और उस कारखाने को समाप्त करने वाले आदरणीय नरेंद्र भाई मोदी जी, हमारी अर्थव्यवस्था को सुदृढ़ करने वाले आदरणीय नरेंद्र भाई मोदी जी और विकास की गारंटी आपको पता है आदरणीय नरेंद्र भाई मोदी जी, कृण्वन्तो विश्वम आर्यम ये संदेश लेकर और दुनिया में वसुधैव कुटुंबकम का पाठ देने वाले और विश्व गुरु के पद स्थापित करने वाले आदरणीय नरेंद्र भाई मोदी जी को अब मैं निवेदन करूंगा कि कृपया हमारा मार्गदर्शन करें आदरणीय मोदी साहब।
भारत माता की आवाज गुजरात तक पहुंचनी चाहिए। भारत माता की, भारत माता की, सुंधा माता की, आशापुरा माता की, सारणेश्वर महादेव की, भगवान ऋषभदेव की, आई माता की, बाबूजी महाराज की, चार भुजानाथ की, लक्ष्मीदास जी महाराज की, भारत माता की।
अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय अंग्रेजों से लोहा लेने वाले योद्धा कुशाल सिंह जी की धरती पर मैं आप सभी का और पूरे Rajasthan को आदरपूर्वक नमन करता हूं, अभिनंदन करता हूं। मैं मेरी बात शुरू करने से पहले आज आपका मैं विशेष रूप से धन्यवाद करना चाहता हूं। देखिए, मैं ये हमारे ओम जी, हम ऐसे लोग हैं जो सालों से संगठन का काम करते थे, कंधे पर थैला लटका के बसों में जाना, पार्टी का काम करना, और चुनाव प्रबंधन भी देखते थे। लेकिन कभी चुनाव में कोई हमें कहे कि आपको सभा मिलेगी, बड़े से बड़े नेता की मिलेगी, तो भी हम कहते हैं कि साहब हम तो सभा तो करेंगे, लेकिन सुबह 11 बजे मत दो, देना है तो 2 बजे, 3 बजे, 4 बजे दे दो। 11 बजे संगठन का काम करते समय भी मैं भी, अरे भाई बड़ा मुश्किल हो जाता है, सुबह लोग निकलते नहीं है। लेकिन मैं देख रहा हूं ये Pali की ताकत, Pali के लोगों का प्यार, Pali के कार्यकर्ताओं की मेहनत, सुबह सुबह इतनी बड़ी जनता जनार्दन, एक प्रकार से जनसागर मैं देख रहा हूं। आप इतनी बड़ी तादाद में हम सबको आशीर्वाद देने के लिए आए हैं। मैं आप सबका हृदय से बहुत बहुत आभार व्यक्त करता हूं। मैं जो पीछे मैं देख रहा हूं, जितने लोग पंडाल में हैं उससे ज्यादा लोग धूप में तप रहे हैं। आपको जो असुविधा हुई है, हमारी ये जो व्यवस्था छोटी पड़ गई है, और आपकी असुविधा के लिए भाजपा के कार्यकर्ता के नाते मैं सबसे पहले आप सबकी क्षमा मांगता हूं।
जो लोग ये ताप में तप रहे हैं और बड़े धैर्य के साथ सभा को सुन रहे हैं, जो ताप में तप रहे हैं उनको मैं विश्वास दिलाना चाहता हूं कि ताप, ये आपकी तपस्या कभी भी बेकार नहीं जाने दूंगा। मैं विकास करके उसे लौटाऊंगा, आपके लिए कल्याण योजनाएं लेकर के आऊंगा और आपकी इस तपस्या का मैं प्यार से उसकी कीमत चुकाऊंगा, ये मैं आपको वादा करता हूं। भाइयों बहनों, ये पाली ऐसा है कि जो कभी पाला बदलता ही नहीं है। और पाली की दूसरी भी ताकत है, पाली वालों को मालूम नहीं है कि नहीं है, मुझे मालूम नहीं। हिंदुस्तान में कहीं भी जाइए और खास करके मेरे गुजरात में जाके देखिए, कोई जिला ऐसा नहीं मिलेगा जो पाली वाला वहां भाजपा का झंडा लेके खड़ा न हो। आप तमिलनाडु में जाके किसी को पूछोगे तो बोले पाली का हूं। वो यहां तो पाला बदलता नहीं है, लेकिन जहां जाता है वहां नई पारी भी खेल लेता है। ये ताकत है पाली की। और मेरे गुजरात में तो पाली और सिरोही से जो हवा आती है वो गुजरात को भी ताकत देती रहती है। और मैं आज बड़े बड़े विश्वास से दो बात कह रहा हूं। पाली का भाजपा का कार्यकर्ता और सोजत की मेहंदी का रंग ये कभी भी उतरते नहीं है। पाली के मेरे भाइयों बहनों, वाकई आज आपने दिल खुश कर दिया।
मैं माताओं बहनों को विशेष प्रणाम करता हूं, माताओं बहनों को विशेष प्रणाम करता हूं, क्योंकि Rajasthan में आमतौर पर माताएं बहनें इस प्रकार से बाहर कभी आती नहीं है। आज इतनी बड़ी तादाद में आई है। इतना ही नहीं, जब खाना पकाने का वक्त है तब वो Rajasthan का भविष्य बनाने के लिए आई हैं और इसलिए खाना पकाना छोड़ करके Rajasthan का भाग्य बनाना, ये जब मेरी Rajasthan की माताएं बहनें करती है ना, तो Rajasthan का भविष्य उज्जवल है, ये निश्चित हो जाता है। माताओं बहनों को मेरा कोटि कोटि नमन। साथियों, मैं पिछले कुछ दिनों से Rajasthan में जहां जहां गया हूं, Rajasthan के लोगों को जहां जहां मिला हूं, एक स्वर से एक ही आवाज सुनाई दे रही है। हर कोई कह रहा है, जन जन की है यही पुकार, जन जन की है यही पुकार, जन जन की है यही पुकार। मेरे परिवारजनों, आज पूरा देश विकसित होने के लक्ष्य के लिए दिन रात मेहनत कर रहा है। भारत 21वीं सदी में जिस ऊंचाई पर होगा, उसमें Rajasthan की भूमिका बहुत बड़ी होगी, अवश्य होगी। और इसलिए Rajasthan में ऐसी सरकार जरूरी है जो Rajasthan के विकास को सर्वोच्च प्राथमिकता दे। दुर्भाग्य से पिछले पांच साल Rajasthan में जो कांग्रेस सरकार रही, उसने अपने लोगों को विकास में और पीछे धकेल दिया। यहां की कांग्रेस सरकार के लिए भ्रष्टाचार से बड़ा कुछ भी नहीं है। यहां की कांग्रेस के लिए परिवारवाद ही सब कुछ है। यहां की कांग्रेस सरकार तुष्टीकरण के अलावा कुछ नहीं सोचती। तुष्टीकरण की राजनीति का असर क्या होता है, इसको Rajasthan ने बीते पांच वर्षों में झेला है।
कांग्रेस ने Rajasthan को दंगों में झोंक दिया। दंगों और आतंक की मानसिकता रखने वाले के हौसले बुलंद हो गए। सौहार्द की इस धरा पर ऐसी ऐसी घटनाएं हुई जिनके बारे में कभी कल्पना भी हम नहीं कर सकते थे। ऐसी विकृत मानसिकता वाली कांग्रेस को अच्छे से सबक सिखाना जरूरी है। सिखाओगे? सिर्फ Pali में ही सिखाओगे कि औरों को भी बताओगे? मेरे परिवारजनों, कांग्रेस और उसके घमंडिया गठबंधन की ये पहली हरकत नहीं है। सनातन को लेकर इन्होंने क्या क्या कहा है, ये पूरे देश ने देखा है। मेरी माताएं बहनों ने तो बहुत आक्रोश व्यक्त किया है। कांग्रेस और उसके साथी सनातन को खत्म करने का ऐलान कर रहे हैं और सनातन को खत्म करने का मतलब है Rajasthan की संस्कृति को खत्म करना। क्या ये करने देंगे आप? ये करने देंगे? ये कांग्रेस के कारनामे चलने देंगे? एक घमंडिया गठबंधन के करतूत मान्य करेंगे? साथियों, हम सब तो भली भांति जानते हैं, यहां जालोर जिले में कानीवाड़ा में हनुमान जी का प्राचीन मंदिर है। उस हनुमान जी के प्राचीन मंदिर में पीढ़ियों से दलित समाज के ही पुजारी होते हैं, भगवान की पूजा करते हैं और सब लोग जाकर के वहां आशीर्वाद लेते हैं, प्रसाद आरोग्य करते हैं। ऐसी प्रेरणादायी भूमि पर कांग्रेस के संरक्षण में दलितों को निशाना बनाया जा रहा है। आप देखिए, महिलाओं और दलितों को लेकर ये कैसी कैसी भाषा का उपयोग कर रहे हैं। कुछ दिन पहले ही बिहार में घमंडिया गठबंधन के एक नेता वो वहां के मुख्यमंत्री हैं, उन्होंने दलित समाज के एक पूर्व मुख्यमंत्री के लिए ऐसी अभद्र भाषा बोली, ऐसी अभद्र भाषा बोली, कोई सामान्य नागरिक भी बातचीत में भी ऐसा नहीं बोल सकता। वो विधानसभा के फ्लोर पर बोल रहे थे। यह है घमंडिया गठबंधन। क्यों क्यों गालियां दी? क्योंकि वो पूर्व मुख्यमंत्री अति पिछड़े दलित परिवार से आते हैं, इसलिए उनकी बेइज्जती करने में उनको आनंद आता है। उन्होंने तो पाप किया, लेकिन कांग्रेस के एक भी नेता उसके मुंह से ये गलत हुआ है, ऐसा नहीं होना चाहिए, ये बताने का भी विवेक नहीं है। दलितों के खिलाफ अत्याचार करने वालों को देखकर कांग्रेस आंखों पर पट्टी बांध लेती है। या Rajasthan में पांच वर्ष तक दलित परिवारों के साथ हुए अत्याचार पर कांग्रेस ने यही किया है। साथियों, जब से महिलाओं को आरक्षण देने वाला कानून नारी शक्ति वंदन अधिनियम पारित हुआ है, तब से इन्होंने महिलाओं के विरुद्ध अभद्र अभियान छेड़ दिया है। घमंडिया गठबंधन के नेताओं ने कैसी कैसी आपत्तिजनक टिप्पणियां हमारी माताओं बहनों के लिए की है। बिहार के मुख्यमंत्री ने तो विधानसभाओं में महिलाओं के प्रति घोर अपमानजनक शब्दों का प्रयोग किया है, लेकिन मजाल है कि कांग्रेस के किसी भी नेता ने कोई आवाज उठाई हो। और यही यही कांग्रेस का असली चेहरा है जिसे Rajasthan के लोग पहचान गए हैं। साथियों, महिला विरोधी कांग्रेस कभी महिलाओं का कल्याण नहीं कर सकती, कभी महिलाओं की सुरक्षा नहीं कर सकती। कांग्रेस ने Rajasthan को महिलाओं के खिलाफ अपराध में नंबर वन बना दिया है। यहां मुख्यमंत्री कहते हैं कि Rajasthan की बहनों बेटियों ने पुलिस थाने में जाकर के उन पर जो अत्याचार हुए, जुल्म हुए, उसकी जो शिकायतें फरियाद दर्ज की हैं, यहां के मुख्यमंत्री कहते हैं कि ये सारी शिकायतें फर्जी हैं। क्या कोई मां बहन ऐसी फर्जी शिकायत करे, ऐसा हमारे देश में कभी हो सकता है क्या? आप मुझे बताइए, हो सकता है क्या? कभी कोई महिला, हमारे देश की माताएं बहनें तो ऐसी हैं, थोड़ा सा भी उनके साथ किसी ने बदतमीज की हो तो चुपचाप वहां से चुपचाप चली जाती है। वो सोचती है कि वो बुरा आदमी है, वो अपने घर जाए, मैं अपने काम पे चली जाती हूं। वो कभी झूठ बोलने का तो सोचती भी नहीं है। और जब पुलिस थाने में जाकर के उस पर हुए अत्याचार की बात लिखवाती है तो कुछ तो सच होगा कि नहीं होगा भाई? होगा कि नहीं होगा? अरे मुख्यमंत्री ये कहे कि भाई हम जांच करवाएंगे, मैं तो मुख्यमंत्री सर्टिफिकेट देते हैं कि महिलाएं आजकल फर्जी चीजें लिखवा देती हैं। क्या ये महिलाओं का अपमान है कि नहीं है? ऐसे ही जवाब देते हैं क्या? ये महिलाओं का अपमान है कि नहीं है? ये महिलाओं का अपमान है कि नहीं है? ये महिलाओं का अपमान है कि नहीं है? ये अपमान करने वाली सरकार जानी चाहिए कि नहीं जानी चाहिए? पूरे Rajasthan से जानी चाहिए कि नहीं जानी चाहिए? इतना ही नहीं, ये मुख्यमंत्री का सबसे करीबी मंत्री विधानसभा में इस अत्याचार को ये कहकर के उचित ठहराता है कि Rajasthan तो मर्दों का प्रदेश है। क्या मर्द इसलिए मर्द कहलाते हैं कि इस प्रकार से पाप करते हैं? ये मर्दों का अपमान है कि नहीं है? ये मर्दों का अपमान है कि नहीं है? अरे Rajasthan के मर्द बहन बेटियों की इज्जत के लिए अपना सर कटवा सकते हैं, ये मर्द होते हैं Rajasthan. और तुम, तुम्हारे मंत्री खुलेआम कह दे कि तुम मर्दों का प्रदेश है तो फिर महिलाओं के साथ आपको शोभा देता है क्या? और इतना ही नहीं, उस मंत्री के पास शायद कई लाल डायरियां छिपी हुई है, इसलिए ऐसे मंत्री को भी टिकट दे दिया।
इसका मतलब ये हुआ कि महिलाओं पर अत्याचार और जुल्म करने वालों को कांग्रेस की दिल्ली सरकार भी, कांग्रेस के दिल्ली के कारनामे करने वाले लोग भी, कांग्रेस के दिल्ली में बैठे हुए सारे बाजीगर भी ये जादूगर की हर बात मानने लग गए हैं। और इसलिए कांग्रेस और इसके घमंडिया साथियों की मानसिकता एक जैसी है, महिला विरोधी है। मैं Rajasthan की हर बहन बेटी को कहूंगा, आपको Rajasthan से कांग्रेस को साफ करने के बाद ही चैन से बैठना है। कांग्रेस के लोग सिर्फ एक परिवार के बारे में सोचते हैं, भाजपा के लिए आप सभी हमारा परिवार है। भाजपा का निरंतर प्रयास है कि हर परिवार की बचत को कैसे बढ़ाया जाए। आप याद कीजिए, कांग्रेस की सरकार जब थी तब 2 लाख रुपए तक की इनकम पर भी टैक्स लगता था। यहाँ के लोग तो बराबर व्यापार दुनिया से जुड़े हुए हैं। 2 लाख रुपए पर टैक्स लगता था कि नहीं लगता था? जरा जवाब दीजिए, याद कीजिए, कांग्रेस के जमाने में 2 लाख रुपया पर टैक्स लगता था कि नहीं लगता था? ये मोदी के आने के बाद 7 लाख रुपए तक एक नया पैसा टैक्स नहीं लगता है। मेरे मध्यम वर्ग के पैसे बचते हैं। 2014 में सरकार बनने के बाद भाजपा ने डायरेक्ट टैक्स में जो कमी की है, उसकी वजह से मध्यम वर्ग के जेब में 2.5 लाख करोड़ रुपए बचे हैं। और ये हमारे कर्मचारी हो, हमारे व्यापारी हो, छोटे दुकानदार हो, इनके लिए बहुत बड़ी राहत का काम है। साथियों, ये केंद्र की भाजपा के सरकार की नीतियां हैं जिसकी वजह से आज आपके मोबाइल का बिल भी कम आ रहा है। कभी आपको मालूम है पहले मोबाइल का कितना बिल देते थे आप? सब भूल गए। अब ये भूल जाओगे तो कैसे चलेगा भाई? जरा पुराना हिसाब किताब निकाल दीजिए। 2014 के पहले आपके पास अगर मोबाइल फोन था तो मोबाइल का बिल कितना आता था वो जरा देख लीजिए। कांग्रेस सरकार के समय में आप जितना मोबाइल डेटा खर्च करते थे, आज अगर डेटा की कीमत वही होती, 2014 में जो दाम ले देने पड़ते थे, आज अगर वही होता ना, तो हर महीने सिर्फ मोबाइल खर्च में आपको 5000 रुपया अधिक खर्च करना पड़ता।
अभी आपका हर महीने पांच हजार रुपया बचा कि नहीं बचा? जरा जोर से बोलो ना, पैसा बचा यार, मारवाड़ी हो। पांच हजार रुपया बचा कि नहीं बचा? आज एक घर में तीन या चार मोबाइल होते हैं तो कितना रुपया बचा? कितना रुपया बचा? ये मोदी का काम करने का तरीका है। अनेक परिवार है। अब आप देखिए कि मध्यम वर्ग का परिवार हो, कोई गरीबी से लड़कर के बाहर आया हुआ, नया नया मध्यम वर्ग में आया है, लेकिन परिवार में बुजुर्ग माँ बाप हो और मान लीजिए एक डायबिटीज जैसी बीमारी आ गई, तो उसको हर महीने जो दवाई लेनी पड़ती है ना, हजार दो हजार रुपया का अतिरिक्त खर्चा हो जाता है। होता है कि नहीं होता है? लेकिन हमने स्थान स्थान पर प्रधानमंत्री जन औषधि केंद्र खोले, अस्सी परसेंट डिस्काउंट। कितना? जरा बोलिए ना भैया, अस्सी परसेंट डिस्काउंट। कितना? अस्सी परसेंट डिस्काउंट। ये माताओं बहनों को पूछना डिस्काउंट क्या होता है। दिवाली में साड़ी की दुकान पे जाएं और कोई बड़ा बोर्ड लगा दे कि दस परसेंट डिस्काउंट, वो साड़ी कहां वहां खरीदने जाती है, क्योंकि डिस्काउंट हमारे देश में बहुत चलता है, लेकिन कोई दस परसेंट बीस परसेंट से ज्यादा डिस्काउंट देता नहीं है। ये आपका बेटा दवाइयों में अस्सी परसेंट डिस्काउंट, ताकि मध्यम वर्ग के परिवार में डायबिटीज की दवाई लानी पड़े तो जो दवाई उसको दो हजार रुपये में लानी पड़ती थी वो उसको दस परसेंट बीस परसेंट में मिल जाती है भाई, उसका अस्सी परसेंट पैसा बच जाता है। मेरे परिवारजनों, कोरोना का ही संकट काल में दुनिया का सबसे बड़ा मुफ्त राशन देने का अभियान हमने शुरू किया। आप जानते हैं कितनी भयंकर बीमारी आई थी, मौत मंडरा रहा था, दुनिया भर में अस्पतालों से खबरें मतलब डेड बॉडी के ढेर सुन दिखाई देते थे। पूरे देश चारों तरफ मौत का आतंक छाया हुआ था कि नहीं था? कोविड ने डरा दिया था कि नहीं डरा दिया था? कब घर में मौत आकर के दरवाजे पर खटखटाएगी, डर लगता था कि नहीं लगता था? बेटा भी मां की सेवा के लिए उसके कमरे में नहीं जा पाता था, मां भी बेटे की सेवा नहीं कर पाती थी। हर किसी को लगता था कहीं कोरोना हो जाए। और उस समय बाहर भी सारा काम बंद हो गया था, लोग भी अपने अपने घर वापस चले आए थे। तब ये आपका बेटा सोता नहीं था।
ये आपका बेटा दिन रात जागता था और तब मैंने तय किया था, कुछ भी हो जाए, कुछ भी हो जाए, कितनी ही मुसीबत क्यों ना आए, खजाना खाली क्यों ना हो जाए, लेकिन किसी भी घर का चूल्हा बुझने नहीं दूंगा। किसी गरीब मां को आंसू बहाने के लिए मजबूर नहीं होना पड़ेगा, कोई बेटा भूख से नहीं सोएगा। मुझे बताइए, हम तो Rajasthan के लोग हैं, पानी की एक प्याऊ भी कर देना तो भी लोग कहते हैं पुण्य का काम किया। कहते कि नहीं कहते? आज भी लाखा बंजारा को याद करते हैं कि नहीं करते हैं? और किसी को थाली भर दें, संकट के समय भी उसको मुफ्त में खाना मिल जाए तो आशीर्वाद देता है कि नहीं देता है? आशीर्वाद देता है कि नहीं देता है? पुण्य मिलता है कि नहीं मिलता है? ये काम पुण्य का किया है कि नहीं किया है? ये पुण्य किसको मिलता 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 है? यही तो गलती हो जाती है। ये पुण्य मोदी को नहीं मिलता है, ये पुण्य आपको मिलता है, क्योंकि आपने एक वोट देकर के मोदी को बिठाया है। ये वोट देने का पुण्य आपने किया है, इसलिए पुण्य आप कमा रहे हैं। ये पुण्य जो जमा हो रहा है ना आपका, वो एक वोट की ताकत है जिसके कारण पुण्य जमा हो रहा है। आज दिसंबर महीने में योजना पूरी होने वाली थी, लेकिन ये पुण्य का काम है, पवित्र काम है, हर किसी की थाली में रोटी पहुंचाने का काम है। और इसलिए इस बाप के बेटे ने संकल्प किया है, निर्णय किया है, मन बना लिया है कि दिसंबर में ये योजना पूरी नहीं होने दूंगा, उसे पांच साल और आगे बढ़ाऊंगा। लेकिन कांग्रेस के भ्रष्ट लोगों ने इसमें भी भ्रष्टाचार का मौका खोज लिया। मेरे परिवारजनों, Rajasthan सरकार की लूट का एक और उदाहरण पेट्रोल की कीमतें। आप देखिए, Rajasthan के अड़ोस पड़ोस के राज्य, Rajasthan का पड़ोसी यूपी है, Rajasthan का पड़ोसी हरियाणा है, Rajasthan का पड़ोसी गुजरात है, वहां भाजपा की सरकारें हैं, वहां पेट्रोल 97 रुपये प्रति लीटर मिलता है, सत्तानवे।
लेकिन कांग्रेस की Rajasthan सरकार गुजरात, उत्तर प्रदेश, हरियाणा से 12-13 रुपया पेट्रोल एक एक लीटर का ज्यादा लेती है, महंगा पेट्रोल बेचती है और कटकी कंपनी चलाती है और इसके कारण Rajasthan में लगातार कीमतें बढ़ रही है। मैं आज Rajasthan को वादा करता हूं, मैं गारंटी देता हूं, 3 दिसंबर के बाद भाजपा सरकार बनेगी तो उसके बाद पेट्रोल डीजल की कीमतों की समीक्षा की जाएगी। इससे गरीब और मिडिल क्लास परिवारों को बहुत राहत मिलेगी। मेरे परिवारजनों, जहां जहां भाजपा की डबल इंजन सरकार है वहां वहां केंद्र की हर योजना तेजी से जमीन पर उतरती है, या फिर भाजपा की राज्य सरकारें अपना भी कुछ उसमें जोड़ करके देती है। जहां जहां भाजपा सरकारें हैं वहां पीएम किसान सम्मान निधि के 6000 रुपये के साथ भाजपा की राज्य सरकार भी अपनी तरफ से 6000 किसानों को और जोड़ करके देती है। अब मैं Rajasthan भाजपा के नेताओं को बधाई देता हूं, उन्होंने भी संकल्प किया है कि 3 दिसंबर को बाद भाजपा की सरकार बनने के बाद किसान को 6000 रुपया और यानी अब 12,000 रुपया मिलना शुरू हो जाएगा। लेकिन भाइयों बहनों, किसान विरोधी, गरीब विरोधी कांग्रेस सरकार आपके हित में ऐसा कोई फैसला ले ही नहीं सकती है। एक और उदाहरण मैं देता हूं, गरीबों को पक्का आवास देने की योजना। लेकिन Rajasthan में हम पूरी कोशिश के बाद भी अभी तक लगभग 20 लाख गरीब बना पाए हैं। यहां Pali जिले के गांवों में भी 35,000 से अधिक घर बने हैं। इनकी संख्या बहुत ज्यादा हो सकती थी, लेकिन Rajasthan की गरीब विरोधी सरकार ने गरीबों के घर बनाने में लगातार अड़चनें लगाई। और मुझे अभी हेलीपैड पर कार्यकर्ता मिले, वो बजा रहे थे कि जब भी रजिस्ट्री होती थी तो Rajasthan की सरकार ऑनलाइन को सब बंद कर देती थी, ऑफलाइन कर देती थी और बोले हमारा रजिस्ट्री नहीं होती थी, ऐसा पाप करते थे। ये गरीब विरोधी कैसी मानसिकता है। भाइयों बहनों, आप मेरा एक काम करेंगे, करेंगे? आपके गांव में आपके शहर में किसी भी मोहल्ले में कोई फुटपाथ पर रहता है, कोई झुग्गी झोपड़ी में रहता है, कोई कच्चे टूटे फूटे मकान में रहता है, उसको बता देना कि मोदी जी पाली आए थे और मोदी जी ने कहा है, मोदी जी ने कहा है कि 3 दिसंबर को BJP की सरकार बनने के बाद ये गरीबों को पक्का घर देने का काम फिर से चालू होगा और उनका घर भी बन जाएगा। ये काम करोगे? जाकर के बताओगे? ये मोदी की गारंटी है, बताओगे? साथियों, Rajasthan में हर घर नल से जल पहुंचाने के अभियान को भी कांग्रेस ने लूटने का काम किया है। हरियाणा और गुजरात में भाजपा सरकारों ने शत प्रतिशत घरों तक नल से जल पहुंचाया है, लेकिन Rajasthan में अभी तक आधी आबादी तक भी पानी पहुंचा नहीं है। माताओं बहनों से उनकी क्या दुश्मनी है मुझे समझ नहीं आ रहा है, वरना सबसे पहला काम कोई पानी पहुंचाने का करता और तब मेरी माताएं बहनें इतना आशीर्वाद देती, लेकिन उन्होंने नहीं किया, किया तो नहीं, होने भी नहीं दिया। मैं दिल्ली से नल के लिए पैसा भेजता हूं, पाइप के लिए पैसा भेजता हूं, और यहां कांग्रेसी कागजों पर नल लगाते हैं और पैसे डकार कर जाते हैं। Rajasthan को पानी की समस्याओं मुक्त करने के लिए कांग्रेस ने भी, अगर आपको पानी चाहिए तो आपको ये काम करना पड़ेगा, करोगे? अगर आपको पानी चाहिए तो कांग्रेस से मुक्ति पानी होगी। मेरे परिवारजनों, मैंने सुना है कि यहां खुद को जादूगर कहने वाले सीएम अपनी हार से इतना बौखला गए हैं, इतना बौखला गए कि उन्होंने मीडिया को भी धमकाना शुरू कर दिया है। पता नहीं ये डरते कि नहीं डरते, मुझे मालूम नहीं, लेकिन धमकाना शुरू कर दिया है। लेकिन लोग बताते हैं कि लाल डायरी के पन्नों और गणपति प्लाजा के लॉकरों से निकलते माल की खबरों पर यहां अघोषित प्रतिबंध लग गया है, छप ही नहीं रहा है, टीवी पे नहीं आ रहा है। अचानक क्या हो गया भाई?
मीडिया को दबा करके इनसे झूठी खबरें लेकर जुड़ी जो खबरें हैं वो छापो मत और झूठी खबरें छापो, ये खेल कर रहे हैं गहलोत जी। अरे जिनकी नैया को जनता ने डुबाने का ठान लिया है, वो कांग्रेस पैसे देकर अखबारों में फर्जी लहर चलवा रही है और जादूगर साहब, आपका जादू आपकी काली कमाई के सच को दबा नहीं सकता है, ये पाप से आपको बचा नहीं सकता है। जिन युवाओं का भविष्य पेपर लीक करके बेचा गया है, उस पर यह जादू नहीं चलेगा। जिन कर्मचारियों को ट्रांसफर पोस्टिंग के नाम पर लूटा गया है, परेशान किया गया है, उन पर यह जादू नहीं चलेगा। मेरे परिवारजनों, कांग्रेस सरकार ने Pali समेत पूरे Rajasthan को अपने हाल पर छोड़ दिया है। कांग्रेस सरकार के डूलमूल रवैये के कारण Pali शहर की स्थिति भी खस्ता हाल है। आप लोगों को आए दिन प्रदर्शन करना पड़ता है, मोर्चे निकालने पड़ते हैं, संघर्ष करना पड़ता है, लेकिन कांग्रेस के नेताओं ने कभी इसकी परवाह नहीं की। अब कांग्रेस के ऐसे नेताओं को सबक सिखाने का समय आ गया है। साथियों, Pali आस्था और आध्यात्म का केंद्र है। यहां हमारी विरासत से जुड़े अनेक महत्वपूर्ण स्थान हैं, इसलिए यहां पर्यटन को लेकर अनेक संभावनाएं हैं। आपको याद होगा कि हाल ही में Pali जिले को Rajasthan की पहली हेरिटेज ट्रेन की सौगात मिली है। मारवाड़ जंक्शन रेलवे स्टेशन से कामली घाट के बीच Rajasthan की पहली हेरिटेज ट्रेन शुरू की गई है। विस्टाडोम एक ऐसी कोच वाली ये ट्रेन देशी विदेशी पर्यटकों को आपके जिले में लेकर आएगी। ये ट्रेन Rajasthan के मिनी कश्मीर कही जाने वाले गोरम घाट के खूबसूरत नजारों को दुनिया के पर्यटन मानचित्र पर ला करके रखेगी। यहां की रोड और रेल कनेक्टिविटी पर भाजपा सरकार बल दे रही है। अमृत भारत स्टेशन योजना के तहत Pali मारवाड़, सोजत रोड, सोमेसर और रानी रेलवे स्टेशनों का आधुनिकीकरण किया जा रहा है। Marwar Delhi Mumbai dedicated freight corridor से जुड़ा है। इससे इस पूरे क्षेत्र में टूरिज्म और इंडस्ट्री दोनों को बहुत लाभ होगा। मेहसाणा भटिंडा गुरदासपुर गैस पाइपलाइन ये शुरू होने से घरों में चूल्हे तक गैस की पाइपलाइन आ जाएगी माताएं बहनें, और गैस सस्ता भी हो जाएगा और इससे यहां के उद्योगों को भी लाभ होगा। साथियों, Pali जिले ने तो हमेशा भाजपा को भरपूर प्यार दिया है और इसलिए मैं आपके पास वोट मांगने नहीं आया हूं।
आप वो लोग हैं जिनसे कुछ मांगना ही नहीं पड़ा है, आपने कभी देने में कमी नहीं रखी है। मैं तो आया हूं मेरे पाली के सभी परिवारजनों को निमंत्रण देने के लिए कि 3 दिसंबर के बाद भाजपा की सरकार का शपथ होगा, उस शपथ समारोह में आने के लिए निमंत्रण देने आया हूं। अच्छा, मैं एक संकल्प लूंगा और आपको दोहराना होगा। दोहराओगे? आपको बोलना होगा, कमल चुनेगा Rajasthan. क्या बोलना है? क्या बोलना है? जरा दोनों हाथ ऊपर करके मुट्ठी बंद करके बोलते रहना है आपको। बोलेंगे? पूरी ताकत से बोलेंगे, दोनों हाथ ऊपर करके, पीछे जो खड़े हैं वो भी। तो मैं शुरू करता हूं। बंद करो तुष्टिकरण की दुकान, बंद करो तुष्टिकरण की दुकान, दंगाइयों का काम तमाम, भ्रष्टाचार पर लगे लगाम, पेपर माफिया की मिटे नामो निशान, बहन बेटियों का बढ़ेगा मान। आपकी हिम्मत और हौसला देख करके मुझे पक्का लगता है कि हर कोने से कांग्रेस गई। अच्छा, मेरा एक काम करोगे? मेरा एक काम करोगे? ऐसे नहीं, जरा जोर से बोलो तो बताऊं मैं। हाँ? करोगे? चुनाव वाला काम नहीं है, फिर भी करोगे? ये चुनावी खतरा वाला कोई कुछ नहीं है, सीधा सीधा काम है। करोगे? मेरा पर्सनल काम है, करोगे? पक्का करोगे? अच्छा, तो एक काम करना, घर घर जाना, हर परिवार को कहना कि अपने मोदी जी पाली आए थे और अपने मोदी जी ने आपको राम राम कहा है।
ये मेरा राम राम पहुंचा दोगे? हर घर में मेरा प्रणाम पहुंचा दोगे? हर घर में मेरा नमस्ते पहुंचा दोगे? जब आप हर परिवार में मेरा राम राम पहुंचाओगे ना, मेरा प्रणाम पहुंचाओगे ना, मेरा नमस्ते कहोगे ना, तो वो पूरा परिवार, वो पूरा परिवार मुझे आशीर्वाद देगा, पूरा परिवार मुझे आशीर्वाद देगा। और जब आशीर्वाद मिलते हैं ना, तो मुझे एक नई औषधि मिल जाती है। जब आशीर्वाद मिलते हैं तो मुझे नई ऊर्जा मिल जाती है। अगर आशीर्वाद मिलते हैं तो आपकी आकांक्षाएं पूरी करने की ताकत आ जाती है। जब आशीर्वाद मिलते हैं तो दिन रात दौड़ने का हौसला बुलंद हो जाता है। और इसलिए हर परिवार में जाना होगा, राम राम कहना होगा। कहेंगे? कहेंगे? बोलो भारत माता की, भारत माता की, भारत माता की। बहुत बहुत धन्यवाद।
Bharatiya Janata Party की राष्ट्रीय मंत्री और Rajasthan की सह प्रभारी आदरणीय विजय ताई जी, जिन्होंने Rajasthan में घूम घूम कर और भारतीय जनता पार्टी को ताकत दी है, उनसे कहूंगा कि आकर धन्यवाद ज्ञापित करें।